हिजबुल आतंकी बुरहान वानी के एनकाउंटर के बाद से कश्मीर हिंसा की आग में झुलस रहा है। घाटी में अब तक 33 लोगों की मौत हो चुकी है। इंडियन आर्मी के एक्शन को लेकर पाकिस्तान के लोगों में जबरदस्त गुस्सा है। पाकिस्तान में ट्वीट पर Stop Brutality In Kashmir लगातार ट्रेंड में है।
इस हैशटैग से यूजर्स हिंसा को लेकर भारत के खिलाफ जहर उगल रहे हैं और कश्मीर में क्रूरता खत्म करने की डिमांड कर रहे हैं। इस हैशटैग से अब तक करीब 12,000 ट्वीट किए जा चुके हैं। वहीं पाकिस्तानी पीएम नवाज शरीफ ने एक बयान जारी किया था। इसमें कहा गया था कि वह कश्मीर में बुरहान वानी के मारे जाने से सदमे में हैं। इसके बाद पाकिस्तान की ओर से कहा गया कि वह कश्मीर का मुद्दा अंतर्राष्ट्रीय मंच पर उठाएगा। ऐसे में अमेरिका के बयान से पाकिस्तान फिर अलग थलग पड़ता नजर आ रहा है। बता दें कि आतंकी संगठन हिजबुल मुजाहिदीन के टॉप कमांडर 22 वर्षीय वानी को सुरक्षा बलों ने शुक्रवार रात को कश्मीर में मार गिराया था। इस घटना के बाद से राज्य में आगजनी और हिंसा जारी है और नागरिकों की ओर से सुरक्षा बलों पर हमले किए जा रहे हैं। अब तक इसमें 33 लोग मारे जा चुके हैं। वहीं माहौल को देखते हुए सीआरपीएफ की 21 कंपनियों को स्टैंड बाय मोड पर रखा गया है। जरूरत के मुताबिक उन्हें मौके पर भेजा जा सकता है। इसके साथ ही केंद्र इस बात का पुख्ता इंतजाम करेगा कि कार्यवाहियों के बारे में स्थानीय स्तर पर किसी तरह का गलत संदेश ना फैलाया जा सके। Bureau report, Dehradun.